अब हम शुरू करने जा रहे हैं अध्याय दस को। तो अध्याय दस में है त्रिभुजों की सर्वांगसमता। तो ये सर्वांगसमता क्या होता है? तो सर्वांगसमता जो होता है वो एक त्रिभुज दूसरे त्रिभुज को क्या कर लेते हैं, ढक लेते हैं, उसको हम कहते हैं सर्वांगसमता। तो ये साधारण शब्दों में मैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि सर्वांगसमता मतलब एक त्रिभुज जो दूसरे त्रिभुज को क्या कर लेगा, ढक लेगा। हमेशा दो त्रिभुज रहेगा वहाँ पे, तो दोनों त्रिभुजों में से पहले त्रिभुज दूसरे त्रिभुज को ढकता है, उसे सर्वांगसमता कहते हैं। अब आते हैं यहाँ पे देखो कुछ प्रमेय दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखो एस ए एस लिखा हुआ है बीच में कोष्टक के अंदर। तो एस ए एस का मतलब क्या होता है कि भुजा कोण भुजा, मतलब एस का मतलब भुजा, ए का मतलब कोण और फिर एस का मतलब भुजा। तो ये सर्वांगसमता के अनुरूप नियम है। फिर देखो सर्वांगसमता प्रमेय में देखो तो यहाँ पे चार प्रमेय आपको दिखाई दे रहा है। पहला क्या है, A S S, A S A है। ए का मतलब कोण, एस का मतलब भुजा और ए का मतलब कोण। फिर देखो दूसरा देखो ए ए एस, ए का मतलब क्या हो गया कोण, फिर फिर से ए है उसका मतलब कोण और फिर एस का मतलब भुजा। फिर देखो नीचे वाले में तीसरा में देखो कोष्टक के अंदर दिया हुआ है S S S, S S S का मतलब क्या है, भुजा भुजा भुजा। फिर चौथा देखो तो चौथा है R H S, R H S का मतलब क्या है, आर का मतलब समकोण, एच का मतलब कर्ण और एस का मतलब भुजा। ये जो प्रमेय है इसके बारे में और अच्छे प्रश्न और अच्छे से हम प्रश्नावली के बारे में चित्र के साथ समझेंगे कि ये है क्या और होता क्या है। अब हम आते हैं प्रश्नावली के प्रश्नों को देख लेते हैं। तो प्रश्नावली दस दशमलव एक का पहला प्रश्न है, चित्र में यदि ओ ए बराबर ओ डी तथा ओ बी बराबर ओ सी हो तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन कथन दिए हुए हैं, पहला ए बी और सी। तो हमें इनमें से बताना है कि कौन सा कथन सत्य हो रहा है। तो देखो यहाँ पे चित्र आपको देखना है, तो चित्र देखो, तो चित्र में देखना है तो देखो यहाँ पे ए से डी रेखा दोनों एक ही रेखा है और यहाँ से देखो सी से बी रेखा दोनों एक ही रेखा है। तो ए ए अब हमें देखना है त्रिभुज में देखना है, तो त्रिभुज ए सी सॉरी ए ओ सी, त्रिभुज ए ओ सी देखो तो त्रिभुज ए ओ सी कहाँ पे है, तो देखो त्रिभुज ए ओ सी ए में है और बी में है। तो यहाँ पे सी में है क्या, सी में नहीं, तो सी हमारा मान नहीं हो सकता। अब हमारे पास कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, या तो ए होगा मान या तो बी होगा। तो अब हम आगे और बढ़ते हैं और उसके बाद क्या है, बराबर है और समरूप है, वो जो निशान है वो समरूप का निशान है, तो बराबर है और समरूप है। अब हमें देखो जब यहाँ पे हमने ए से स्टार्ट किया तो हमें इसी रेखा के लास्ट पॉइंट क्या है, डी है। तो अब हम क्या करेंगे, त्रिभुज को डी से स्टार्ट करेंगे। तो देखो डी ओ बी, तो देखो डी ओ बी किस में है, तो ए में है क्या, ए में डी ओ बी नहीं है, क्या बी में है, तो देखो हाँ बी में डी ओ बी मिल रहा है, तो हमारा आंसर क्या आ गया, बी आ गया। ठीक है, तो इस तरह से हमने प्रश्न में से तीन ऑप्शनों में से एक ऑप्शन को चुन लिया जो इसका ओरिजिनल आंसर है। अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो को। तो प्रश्न क्रमांक दो में है, दिए गए चित्र में त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर को देखकर बताइए कि कौन सा कथन सत्य है। यहाँ भी तीन कथन दिए हुए हैं। तो यहाँ पे देखो सभी में सामने में त्रिभुज A B C A B C A B C दिया हुआ, मतलब परफेक्ट पता है कि ए बी सी होगा पहला, ठीक है। तो पहले वाले को ही देख लेते हैं, त्रिभुज ए बी सी। तो ए से बी की दूरी कितनी है, तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर। तो देखो दूसरे वाले जो त्रिभुज दिखाई दे रहा है उसमें तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर कहाँ पे है, तो देखो यहाँ पे है क्यू पी, ठीक है, क्यू पी है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसका क्यू से, तो क्यू और पी। तो देखो कहाँ पे क्यू पी क्यू पी आ रहा है, तो देखो यहाँ पे जो सेकंड साइड जस्ट उसके उस पार ए बी त्रिभुज ए बी सी बराबर के समरूप के उस पार देखो और त्रिभुज दिया हुआ, त्रिभुज क्यू पी मिल गया आपको। तो देखो क्यू पी मिल गया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं ए बी सी तक के गए, तो बी सी का मान कितना है, चार है। तो बी सी वाले पॉइंट को देखो आप, बी सी में चार दिया है, तो चार सेंटीमीटर कहाँ पे है, तो देखो पी से आर की दूरी है, तो वहाँ पे देखो आर लिख दो। तो मतलब हमारा जो आंसर है दूसरे साइड का वो आ गया क्यू पी आर आएगा। तो देखो यहाँ पे क्यू पी आर कहाँ पे है, तो देखो बी में भी बी में ही प्राप्त हो रहा है यहाँ भी। तो हमारा जो आंसर है वो कौन सा रहेगा, बी रहेगा। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक तीन में। तो प्रश्न क्रमांक तीन देखो, निम्नलिखित में से कौन सी सर्वांग समता की कसौटी नहीं है। तो पहला यहाँ भी तीन ऑप्शन है, ए बी सी, ए में एस एस एस, तो एस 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 हमने पढ़ा है, प्रमेय में है, तो मतलब ये है। बी को देखो S A S, S A S भी हमने पढ़ा है, तो ये भी क्या है, ये भी है। एस ए एस, एस का मतलब क्या होता है, एस का मतलब होता है भुजा, ए का मतलब कोण और एस का मतलब भुजा, तो ये भी हमने पढ़ा है। क्या हमने सी को पढ़ा है, ए ए ए ए ए पढ़ा है क्या? नहीं, हमने कहीं भी ए ए ए के बारे में नहीं पढ़ा है। तो ये हमारा सर्वांग समता की कसौटी नहीं है। तो सी को लिखना है आपको कि सी सर्वांग समता की कसौटी नहीं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आएगा। अब देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक चार को। तो प्रश्न क्रमांक चार में देखो, दो त्रिभुजों के सर्वांगसम होने के लिए दो संगत कोणों के समान होने के अतिरिक्त कम से कम संगत अवयवों का समान होना आवश्यक है। तो इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा होगा, तो कोई संगत भुजा बराबर बराबरन हो, मतलब कोई संगत भुजा, इसका कहने का मतलब बराबर हो। दूसरा है कम से कम एक भुजा बराबर हो, और तीसरा कह रहा है तीसरे संगत कोण बराबर हो। तो इन दोनों में से, इन तीनों में से बी वाला आंसर सही हो रहा है। क्यों? क्योंकि कम से कम अगर एक भुजा बराबर है तो वो सर्वांगसम हो सकता है। होने पर तो तीनों हैं, पर इसमें से कम से कम एक भुजा बराबर होगा तो भी वो हो सकता है सर्वांगसम, ये कह रहा है। तो इसका, इसका भी ऑप्शन क्या आया, बी आया। अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच को।
तो प्रश्न क्रमांक पाँच में है, चित्र में कोण बी बराबर कोण सी तथा कोण डी सॉरी तथा कोण तथा बी डी और सी डी क्रमशः इसके समद्विभाजक है, तो ए बी अनुपात ए सी होगा। तो यहाँ पे देखो एक त्रिभुज दिखाई दे रहा है, इसके भी तीन मान हैं और त्रिभुजों में तीनों त्रिभुज जो है एक बराबर दिखाई दे रहा है। तो एक बराबर मतलब एक प्राप्त हो गया। तो देखो एक किस में है, सामने में, तो सी में है, तो एक यहाँ पे इसका आंसर निकल गया। उसके बाद अनुपात में देखो, फिर अनुपात में क्या होगा भाई, जब तीनों बराबर है तो उसके सभी मान क्या होंगे, बराबर हो गए, तो एक अनुपात एक इसका आंसर होगा। अब देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक छः को। तो प्रश्न क्रमांक छः है, निम्न भुजाओं के युग्मों को देखकर बताइए कि प्रत्येक चित्र में कौन सी सर्वांगसमता की कसौटी लागू होता है। तो पहला चित्र देखो, यहाँ पे पहले चित्र में देखो एक इस ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज है। तो दोनों चित्रों में कंपेयर करो तो देखो दोनों समकोण त्रिभुज है, एक सीधा है एक उल्टा है। तो यहाँ पे कौन सा नियम लग सकता है, तो समकोण त्रिभुज अगर है वहाँ पे तो समकोण त्रिभुज को हम आर से दर्शाते हैं। इसके बारे में हमने प्रमेय में बात किया है। तो प्रमेय में बात किया है तो समकोण किससे दर्शाएंगे, आर से। और जो कर्ण है भाई यहाँ पे देखो कर्ण तो रहेगा इसमें, समकोण त्रिभुज है तो कर्ण भी होगा, तो कर्ण जो है उसको किससे दर्शाते हैं, एच से, और भुजा को किससे दर्शाते हैं, एस से। तो यहाँ पे कौन सा नियम लग गया, आर एच एस प्रमेय लग गया। अब दूसरा चित्र देखो, तो देखो दूसरा चित्र क्या है कि दोनों, दोनों देखो दोनों जो त्रिभुज है वो समान है, एक उल्टा है और एक सीधा है, लेकिन दोनों एक साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे कौन सा नियम लगेगा, तो यहाँ पे लगेगा भुजा कोण भुजा। तो भुजा कोण भुजा क्या होता है, तो भुजा कोण भुजा मतलब एस से एस लगेगा यहाँ पे। तीसरा देखो, तीसरा क्या है, तीसरा भी दोनों चित्र देखो समान है, एक उल्टा है एक सीधा है, लेकिन ये राइट साइड से है, लेफ्ट और राइट के साइड से उल्टा और सीधा है। तो अगर ऐसा चित्र रहेगा तो ऐसे चित्र में क्या रहेगा, कोण कोण भुजा कोण रहेगा। तो कोण भुजा कोण, कोण को किससे दर्शाते हैं, ए से, और भुजा को, भुजा को दर्शाते हैं एस से। उसके बाद देखो सामने जो है वो कोण जैसे दिखाई दे रहा है मतलब ए हो गया। फिर देखो दोनों एक रेखा रेखा दिखाई गए, ये क्या हो गया भुजा, और फिर से सामने क्या आ गया कोण, तो भुजा कोण, सॉरी कोण भुजा कोण प्राप्त होगा, मतलब ए एस ए। फिर चौथा देखो, चौथा प्रश्न, चौथा यहाँ इसमें देखो, तो चौथा में देखो दोनों चित्र सेम दिखाई दे रहे हैं, एक बड़ा और एक छोटा दिखाई दे रहा है। तो अगर एक बड़ा और छोटा दिखाई दे रहा है तो देखो दोनों ऊपर की ओर जा रहा है, ऊपर की ओर जा रहा है मतलब दोनों का क्या है, कोण है, ऊपर है। तो यहाँ पे देखो कोण ये हो गया, फिर सी, सी जो आपको दिखाई दे रहा है ये कोण है और आर भी कोण है। तो कोण को किससे दर्शाते हैं, ए से, और इसका भी कोण क्या है, ए से। तो ए ए दोनों में प्राप्त हो गया। और नीचे वाला देखो सबसे नीचे जो लाइन दिखाई दे रहा है वो भुजा का है, तो भुजा को लिखो ए ए एस। तो ये हो गया, चौथा भी सॉल्व हो गया। अब आते हैं पांचवा में। पांचवा में देखो पांचवा क्या है, एस एस एस। तो देखो दोनों त्रिभुजों में यहाँ पे आएगा S S S. S S S क्यों आएगा? क्योंकि दोनों त्रिभुजों जो दोनों जो त्रिभुज है वो एक बराबर है और एक ही दिशा में जा रहे हैं। तो दोनों त्रिभुज एक बराबर है और एक ही दिशा में, मतलब इसके सभी भुजाएं क्या है, बराबर हैं। तो जब सभी भुजाएं बराबर हैं तो इसमें क्या लगेगा, भुजा भुजा भुजा, मतलब ये एस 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 होगा। तो इस तरह से प्रश्न क्रमांक छः तक के हमने देख लिया। बाकी जो प्रश्न है वो हल करने वाला है, उसको हम अगले पार्ट में देखेंगे।